इस सिविल सेवा दिवस पर टीम दृष्टि सभी Online और Pendrive कोर्सेज पर 50% की छूट लेकर आई है। ऑफर तिथि केवल 21 अप्रैल है। इसके लिए डाउनलोड करें दृष्टि लर्निंग ऐप।
सरकार और लोगों के बीच पुल बनाने के रूप में सबसे महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है सिविल सेवकों की। यह बात कही थी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी। और आज यानी 21 अप्रैल को भारत में राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी National Civil Services Day के रूप में मनाया जाता है। आज के प्रोग्राम में हम इसी बारे में चर्चा करने वाले हैं। Drishti IAS के इन डेप्थ प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि और आज हम चर्चा करने वाले हैं भारत में सिविल सेवा दिवस के रूप में इसे कब से मनाया जाना शुरू किया गया था और इसके पीछे की पृष्ठभूमि क्या रही है, भारतीय संविधान में इसके बारे में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। इससे पहले कि हम अपने एपिसोड की शुरुआत करें, आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के ही उपलक्ष्य पर Drishti IAS ने एक खास यहाँ पर तोहफा आपको प्रदान किया है, जिसमें हम सभी अपने Online और Pendrive Courses और टेस्ट सीरीज कोर्सेज में 50% की छूट दे रहे हैं। इससे जुड़ी अन्य जानकारी के लिए आप इन नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। नंबर है eight seven five zero one eight seven five zero one, eight zero one zero four four zero four four zero. तो आप यदि इस लाभ को लेना चाहते हैं तो इन नंबर पर जाकर विजिट कर सकते हैं। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और देखते हैं सबसे पहले कि हम किन बिंदुओं पर आज चर्चा करने वाले हैं। यदि हम बात करें तो सबसे पहले हम देखेंगे खबर, यह खबर चर्चा में क्यों आ गई है। इसके बाद जानेंगे सिविल सेवा दिवस के बारे में और इसकी पृष्ठभूमि क्या रही है, इसके बारे में समझेंगे। फिर इसके बाद भारतीय संविधान में से जुड़े कौन-कौन से संवैधानिक प्रावधान किए गए हैं। फिर समझेंगे लास्ट में सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत में सिविल सेवक को स्टील फ्रेम के रूप में कहा है। इसके बाद आज के सेशन पर आधारित एक प्रश्न होगा जिसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। आपको कमेंट सेक्शन में एक और जवाब देना है कि ये जो पूरा टॉपिक है राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस, यह हमारे सामान्य अध्ययन यानी जीएस पेपर के कौन से पेपर से संबंधित है, यह बात भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। आइए सबसे पहले देखते हैं खबर। खबर द इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित की गई है एवं आज चूंकि हम सभी जानते हैं कि क्या है सिविल सर्विस डे, तो यहाँ पर लगभग सभी न्यूज़पेपर ने इस खबर को यहाँ प्रकाशित किया है। खबर क्या है? खबर है civil service has become truly national trading its colonial baggage. इसके बारे में यह पूरी खबर आज इंडियन एक्सप्रेस में प्रकाशित की गई थी और हम सभी जानते हैं कि 21 अप्रैल एक खास दिन भी है, किस लिहाज से इसके बारे में हम आज सेशन में चर्चा भी करेंगे। सबसे पहले यह सुर्खियों में क्यों आ गई है, सुर्खियों या चर्चा में इसके बने रहने के पीछे कारण क्या है कि हर साल भारत में 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिन क्यों मनाया जाता है? यह दिन मनाया जाता है देश के विकास में सिविल सेवकों के योगदान को याद करने के लिए।
कि देश के विकास के लिए बहुत सारे सिविल सेवकों ने क्या-क्या योगदान किए हैं, कौन-कौन सी नई-नई पॉलिसीज लेकर आए हैं और जन शिकायतों के निवारण के लिए इन्होंने कैसे यहाँ पर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। इस लिहाज से भारत सरकार इन्हें पुरस्कार भी प्रदान करती है। तो इनके योगदान के लिए ही यह दिवस मनाया जाता है। इससे जुड़े अन्य तथ्यों की बात करें तो इसमें कहा गया है, यानी इस सेशन के दौरान जब सिविल, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया गया था, यह भी कहा गया था कि यह दिवस मनाया जा रहा है क्यों, ताकि सिविल सेवकों को उनकी कड़ी मेहनत और लोगों की सेवा के प्रति समर्पण के लिए पहचाना जाए और जाना जाए। हम सभी जानते हैं कि बहुत से ऐसे भारत में सिविल सेवक रहे हैं जिन्होंने अपना बेहतरीन योगदान भारत में दिया है, लोगों के जन शिकायतों के निवारण के लिए हो, चाहे किसी राज्य या किसी जिले में सबसे अच्छे प्रदर्शन के लिए हो, किसी जिले के पुनरुद्धार के लिए हो, बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने के लिहाज से हो। ये तो हमने देखा कि यह खबर सुर्खियों में क्यों रही है। अब हम देखेंगे हमारे भारत में सिविल सेवा के इतिहास या इसकी पृष्ठभूमि को। यदि बात करें कि आखिर राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब से मनाया जाना शुरू किया गया, तो इसकी शुरुआत हुई वर्ष 2006 में। 30 अप्रैल को भारत सरकार ने वर्ष 2006 में राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के रूप में पहली बार मनाया गया था। कब? 2006 में। यह सिविल सेवकों के लिए नागरिकों के हितों के लिए खुद को समर्पित करने के लिहाज से यह दिवस मनाए जाने की शुरुआत की गई थी, जिसमें कहा गया था कि सिविल सेवा सार्वजनिक जो सेवक जो भारत में जन शिकायतों के निर्माण के लिए बेहतरीन कार्य कर रहे हैं और अच्छी अच्छी प्रथाओं को लागू कर रहे हैं, इन्हें यहाँ पर इस दिवस में, इस अवसर पर यहाँ पुरस्कार भी प्रदान किया जाएगा। जिससे जुड़ी कुछ अन्य तथ्यों की यदि हम बात करें तो इसमें सार्वजनिक सेवा और काम में उत्कृष्टता के लिए अपनी प्रतिबद्धताओं को नवीनीकृत करने के अवसर के रूप में इसे देखा गया था, क्योंकि जब सभी आपस में इकट्ठे होंगे, यहाँ पर इस दिवस को मनाया जाएगा, तो विभिन्न राज्यों से विभिन्न क्षेत्रों में जो भी सिविल सेवक कार्य कर रहे हैं वे एक ही स्थान पर एक ही मंच में यहाँ आपस में मिलेंगे। इससे हमें पता चलेगा, जब पुरस्कार प्रदान किया जाएगा तो और भी जो सिविल सेवक हैं उन्हें पता चलेगा कि कौन-कौन से जिलों में कौन-कौन से बेहतरीन कार्य हो रहे हैं, कैसे वहां पर नई-नई प्रथाएं, यहाँ प्रैक्टिसेस लागू हो रही हैं और लोगों के लिए सुविधाएं आसान हो रही हैं। इसलिए इस दिवस को मनाए जाने की शुरुआत की गई थी। इस दिन को भारत के पहले गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में चुना गया था। यानी इसकी शुरुआत भारत में वर्ष 2006 में हुई, लेकिन इस दिन को ही क्यों चुना गया था? इस दिन को चुना गया था क्योंकि इसी दिन वर्ष 1947 में मेटकॉफ हाउस दिल्ली में प्रशासनिक सेवा अधिकारियों के परिवीक्षार्थियों को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने संबोधित किया था, इसलिए इस दिन को इसी उपलक्ष्य के लिए चुना गया था। इस दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत में जो प्रशासनिक सेवा अधिकारी उस समय कार्य कर रहे थे, उन्होंने कहा कि वे भारत का स्टील फ्रेम है, भारत के निर्माण में वे महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं, वे लोगों और सरकार के बीच सेतु और पुल का कार्य कर रहे हैं। कैसे लोगों की शिकायतों का निवारण किया जाना चाहिए, एक जिला कैसे उत्कृष्ट हो सकता है, वहां कौन-कौन सी जरूरतें हैं, इन सभी के बारे में और इन सभी के समस्या के समाधान के रूप में जो कार्य कर रहे हैं वह हैं सिविल सेवक। इसलिए उन्होंने क्या कहा था कि ये भारत के स्टील फ्रेम माने जाते हैं।
हमने देखा कि वर्तमान में जो ये राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस मनाया जा रहा है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? वर्ष 2006 से हुई है। विज्ञान भवन नई दिल्ली में पहला समारोह आयोजित किया गया था और इसमें लोक प्रशासन में उत्कृष्टता के लिए प्रधानमंत्री पुरस्कार भी प्रदान किए गए थे। ये किन किन क्षेत्रों में प्रदान किए गए थे? जिलों कार्यान्वयन इकाइयों को प्राथमिक कार्यक्रम और नवाचार श्रेणियों के कार्यक्रम के लिए यह प्रदान किए गए थे, ताकि इससे पता चले कि कौन-कौन से क्षेत्र में किस-किस प्रकार का नवाचार चल रहा है और आपस में सिविल सेवक आपस में जब मिलेंगे तो उन्हें यह भी पता चलेगा कि उन्हें कौन-कौन सी पॉलिसीज किस क्षेत्र के लिए बनाए जाने की जरूरत है, कौन-कौन सी उत्कृष्ट यहाँ पर प्रैक्टिसेस चल रही हैं जिन्हें उन्हें अपने अपने क्षेत्रों में लागू किए जाने की जरूरत है। ये तो हमने देखा इसकी पृष्ठभूमि के बारे में। अब हम समझेंगे भारत में या भारतीय संविधान में इससे जुड़े कौन-कौन से प्रावधान शामिल किए गए हैं। यदि हम बात करें भारतीय संविधान के बारे में, तो भारतीय संविधान में संघ और राज्यों के लिए एक कॉमन अखिल भारतीय सेवा यानी ऑल इंडिया सर्विसेज के निर्माण का प्रावधान किया गया है। यह बात है किसमें? भारतीय संविधान में। और इसके निर्माण के लिए भारत में एक अधिनियम कार्य करता है जिसका नाम है अखिल भारतीय सेवा अधिनियम 1951। यह अधिनियम भारत में केंद्र सरकार को शक्ति प्रदान करता है। किस प्रकार की शक्ति प्रदान करता है? कि केंद्र सरकार अखिल भारतीय सेवाओं में नियुक्त व्यक्तियों की भर्ती और सेवा शर्तों को विनियमित करने के लिए नियम बना सकती है। ध्यान रखिएगा, तो अखिल भारतीय लेवल पर इस सेवा की बात की जा रही है और अखिल भारतीय लेवल पर कौन-कौन सी सेवाओं को शामिल किया गया है? तीन सेवाएं इसमें शामिल हैं। इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस यानी आईएएस, इंडियन पुलिस सर्विस यानी आईपीएस और इंडियन फॉरेस्ट सर्विस यानी आईएफएस। ये तीनों ही सेवाएं ऑल इंडिया सर्विस के अंदर आती, ध्यान रखिएगा। इन सर्विसेज में यदि हम भर्ती की बात करें तो इसमें भर्ती से संबंधित जो भी नियम हैं, जो भी शर्तें हैं, वे इसी अधिनियम के अंतर्गत लागू की जाती हैं। दो प्रकार से इसमें भर्ती हो सकती है। एक भर्ती होगी प्रतियोगी परीक्षा के द्वारा या प्रतियोगी परीक्षा के माध्यम से, जिसे सीधी भर्ती के रूप में कहा जाता है, और दूसरी है राज्य सेवा से पदोन्नति प्राप्त करके कोई व्यक्ति इन, इन जो पोस्ट हैं इनमें यहाँ पर आ सकता है। ये तो हमने देखा कि भारतीय संविधान में कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं। अब हम जानेंगे कि भारतीय संविधान में इससे जुड़ी संस्था के लिए कौन से अनुच्छेद को शामिल किया गया है। तो भारत में अनुच्छेद 315 में संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग की बात कही गई है, पब्लिक सर्विस कमीशन की बात कही गई है और पब्लिक सर्विस कमीशन के ही संदर्भ में कुछ और भी अनुच्छेद यहाँ पर बताए गए हैं। अनुच्छेद 316 कहता है कि लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति और पदावधि किस संदर्भ में और कैसे की जाएगी। वहीं अनुच्छेद 317 में लोक सेवा आयोग के सदस्यों को हटाए जाने के संदर्भ में, इनके निलंबन के संदर्भ में कौन-कौन सी चीजें हैं, कौन-कौन सी शर्तें हैं, कौन-कौन से प्रावधान हैं, इसकी बात करता है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 318 लोक सेवा आयोग के सदस्यों और कर्मचारियों की सेवा की शर्तों के संबंध में विनियमन बनाने की शक्ति की बात करता है। वहीं भारतीय संविधान का अनुच्छेद 319 लोक सेवा जो सदस्य हैं उनके द्वारा इन सदस्यों के पद धारण करने पर किन आधारों पर यहाँ पर रोक लगाई जा सकती है, इस बारे में भी प्रावधान करता है। वहीं भारतीय संविधान का अनुच्छेद 320 लोक सेवा आयोग के कार्यों की बात करता है और कैसे इन कार्यों को आगे विस्तार किया जा सकता है, आगे से विस्तार दिया जा सकता है, विस्तारित किया जा सकता है, इसके बारे में बात करता है कि इसमें भारतीय संविधान के अनुच्छेद 321 में। इसके अलावा अनुच्छेद 322 की बात करें तो इसमें कहा गया है कि लोक सेवा आयोग के कौन-कौन से व्यय होंगे और कहां से ये व्यय या खर्च होगा, इसके बारे में बात करता है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 323 में लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट के बारे में बात की गई है और लोक सेवा आयोग अपनी रिपोर्ट भी जारी करता है, हमें पता है। और इसकी जो रिपोर्ट है ये अपने आप में काफी महत्वपूर्ण होती है, लोग इसके बारे में स्टडीज भी करते हैं। ये तो हमने देखा भारतीय संविधान में से जुड़े प्रावधान के बारे में। अब हम देखेंगे जिन्होंने भारतीय सिविल सेवक को स्टील फ्रेम के रूप में कहा है कि आखिर उनसे जुड़े कौन-कौन से तथ्य हैं जिनके बारे में हमें जानना जरूरी है, यानी सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में अब हम जानेंगे। यदि हम इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म 31 अक्टूबर 1875 को नदियाड कहाँ हुआ था? गुजरात में हुआ था। ये भारत के पहले गृह मंत्री और उप प्रधानमंत्री हैं। इन्होंने भारतीय संघ के निर्माण में विभिन्न रियासतों को एकीकृत करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, यानी अखंड भारत के निर्माण में जिस व्यक्ति ने सबसे महत्वपूर्ण रोल अदा किया है वे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। यहाँ पर बारदोली की महिलाओं ने इन्हें सरदार की उपाधि प्रदान की थी। बारदोली कहाँ पर है? यह भी गुजरात में है। बारदोली में एक सत्याग्रह हुआ था वर्ष 1928, जिसमें वहां की जो प्रांतीय सरकार थी उन्होंने किसानों पर लगभग 22% का कर बढ़ा दिया था। इसके विरोध के रूप में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इसका नेतृत्व किया था। फिर बाद में महिलाओं ने उन्हें किस नाम से पुकारा? सरदार, यानी एक नेता के नाम से उन्हें यहाँ पर पुकारा था। उन्हें भारत के वास्तविक एकीकरणकर्ता के रूप में जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने सभी रियासतों का एकीकरण किया था और अखंड भारत का निर्माण यहाँ पर उन्होंने किया था। उन्हें भारत के सिविल सेवकों के संरक्षक संत के रूप में भी जाना जाता है। इसलिए क्या कहा जाता है कि सिविल सेवकों के संरक्षण के लिहाज से अखिल भारतीय जो सेवा है उसके संरक्षण की बात यदि किसी व्यक्ति ने पहली बार कही थी तो वे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल। केवड़िया में उनके सम्मान में स्टैच्यू ऑफ यूनिटी का निर्माण किया गया है, जो कि एक तथ्य हो सकता है किसी भी एग्जाम में यह पूछा जाए। तो ये तो हमने जाना सिविल सेवा दिवस के बारे में। अब हम जानेंगे इससे संबंधित एक प्रश्न को। प्रश्न क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा से कथन सही है और है? कथन क्या है? भारत में राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस पहली बार 21 अप्रैल 2006 को मनाया गया। दूसरा, इस दिन को भारत के पहले राज्य मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल की याद में चुना गया। ऑप्शन है केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना। तो इस प्रश्न से जुड़ा आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। आपके लिए एक और महत्वपूर्ण सूचना है, यदि आप किसी भी इन डेप्थ प्रोग्राम की पीडीएफ चाहते हैं तो आप दृष्टि के टेलीग्राम चैनल जो कि इन डेप्थ नाम से ही बनाया गया है उस पर विजिट कर सकते हैं, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। तो आज के सेशन में इतना ही, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए शुक्रिया।